फैक्ट्री में सोना कैसे बनता है? दोस्तों, क्या आपको पता है मिट्टी से सोना बनता कैसे है और कहां है सोने की एक ऐसी नदी जहां से ट्रॉली भर भर का सोना निकाला जाता है और कितनी जोखिमों से मजदूर इन्हें खदानों से निकालते हैं। कुछ लोग ऐसा भी मानते हैं कि ये पहाड़ पर उगता है तो कोई इसे समंदर से निकाले जाने की बात कहते हैं। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि आखिर ये आता कहां से है और इससे सुनार सोने के बिस्कुट, अंगूठी और कंगन कैसे तैयार करते हैं और कैसे दुनिया का सबसे बड़ा सोने का सिक्का एक हजार किलो का बनाया गया है। आइए जानते हैं इन सभी सवालों के जवाब हमारी आज की वीडियो में। दोस्तों, आंखों को पहले ही नजर में चकाचौंध कर देने वाला यह सोना सॉफ्ट होने के साथ साथ कई तरह की क्वालिटी के साथ लैस होता है। ऐसे में इसके बारे में सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि आखिर ये आता कहां है और फिर हम समझने की कोशिश करेंगे कि इसे धरती के कोख से निकाला कैसे जाता है। वेल, ये सब तो आप सभी जानते हैं कि हमारी धरती तमाम तरीकों के प्राकृतिक भंडारों से भरपूर है, जिसकी गहराई में सोना, चांदी, हीरे, पेट्रोल जैसे ना जाने कितने कीमती चीजें दफन है। पर इसमें अगर सोने की बात की जाए तो इसको लेकर वैज्ञानिकों में तमाम तरीके के मतभेद है। कुछ के मुताबिक ये एक प्राकृतिक रूप में पैदा होने वाला एलिमेंट है, तो वहीं कुछ की माने तो आज से करोड़ों अरबों सालों पहले पृथ्वी पर माइटोसिस की बारिश हुई, जिसके बाद सभी कीमती धातु धरती की कोख में जाकर समा गए। हालांकि वैज्ञानिक ये जरूर मानते हैं कि किसी भी केमिकल से इस अनोखे मेटल को बनाना नामुमकिन है, इसीलिए इन्हें पाने का सिर्फ एक ही रास्ता है और वो है माइनिंग का। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि आखिर कैसे पता लगाया जाए कि जमीन के किस हिस्से में सोना गड़ा हुआ है और इसके लिए जमीन के कितने नीचे तक जाना पड़ सकता है। दोस्तों, जमीन के नीचे सोना ढूंढना ठीक वैसे ही है जैसा कि जमीन के अंदर तेल और गैस के भंडार ढूंढे जाना। इस कड़ी में जमीन के अंदर सोना पता करने के लिए सबसे पहले हमें भूवैज्ञानिक की मदद लेनी पड़ती है, जो जीपीआर यानी कि ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार का यूज करके जमीन के नीचे सोने की मौजूदगी का पता लगाते हैं। इस कमाल की मशीन के जरिए वो जमीन के नीचे मौजूद मिट्टी की डेंसिटी और मैग्नेटिक गुणों को रिकॉर्ड करके एक ऐसा रामबाण ग्राफ तैयार करता है जिसके आधार पर मिट्टी के भीतर छुपे सभी तत्वों की डिटेल्स हमें मिल जाती है। इसके बाद सटीक जानकारी के लिए मिट्टी के अंदर खुदाई करके थोड़े से मलबे को इकट्ठा करके उनके सैंपल को विश्लेषण के लिए भेजा जाता है। फिर एक बार एक्सपर्ट्स फिर रिपोर्ट आने के बाद यह सुनिश्चित हो जाता है कि उस जगह पर कितनी तादाद में सोना मिला हुआ है और फिर शुरू होता है खुदाई करके सोने को बाहर निकालने का सिलसिला। दोस्तों, पूरे प्रोसेस से आप ये तो समझ गए होंगे कि सोना आखिर मिलता कैसे है, मगर यहाँ आपके लिए यह भी जानना जरूरी है कि आखिर इसे निकाला कैसे जाता है। मगर उससे पहले हम आपको बता दें कि अक्सर सोना शुद्ध रूप में ही पाया जाता है, लेकिन इसे सिल्वर, कॉपर, जिंक और लेड जैसी धातुओं से भी निकाला जा सकता है। वैसे सोने को निकालने का एक बेहतर रास्ता पानी के रास्ते से भी गुजरता है, लेकिन इस प्रक्रिया में कंपनी का इतना खर्चा हो जाता है कि उनके हाथ मात्र चिल्लर ही बचते हैं। इसीलिए खदानों के जरिए से सोने को निकालने के प्रोसेस को ज्यादा प्रेफर करते हैं। आपको बता दें कि सोने दो तरह के डिपॉजिट में पाया जाता है, लोड या वैन डिपॉजिट और प्लेसर डिपॉजिट। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये क्या बला है, तो दोस्तों लोड यानी कि वैन डिपॉजिट चट्टानों की वैन यानी छोटी दरारों में चमकीले पत्थरों रूपी दूसरे खनिजों के साथ मिक्स होकर उभरता है और इस तरह के सोने को आसपास के चट्टानों में ड्रिल या फिर ब्लास्ट करके निकाला जाता है। वहीं अगर बात करें लोड यानी बड़ी दरारों की, तो यह जमीन के अंदर काफी गहराई तक जाती है, जिसके लिए खुदाई ही एकमात्र चारा बचता है। के बाद नुकीले औजार या छोटे मोटे विस्फोटक का इस्तेमाल करके सोने की ओर को चट्टान से अलग कर देते हैं। अब इन्हीं सोने की ओर को इकट्ठा करके रिफाइनिंग के लिए फैक्ट्री में भेजा जाता है। दूसरी तरफ अगर बात करें प्लेसर डिपॉजिट की, तो गोल्ड ओर के बड़े टुकड़े और दाने होते हैं जो कि लोड डिपॉजिट से नदी के रास्ते धूल, मिट्टी और कंकड़ों में आकर फंस जाते हैं और इन्हें निकालने के लिए तीन तरह की माइनिंग का इस्तेमाल होता है, हाइड्रोलिक माइनिंग, डीग्रेडिंग और अंत में आती है पावर शॉफलिंग। इन सभी माइनिंग में जो चीज सबसे आम है वो।
वो है ग्रेविटी का इस्तेमाल करके उनकी छटाई करना। और अब जब ये ओर हमारे हाथ लग जाता है तो फिर इसमें से सोने की बारी आती है। यहाँ।